नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज संतावन वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में नौकरी करते अच्छे पद पर है, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, छोटे मोटे कर्जे हैं उसके विषय में भी जानना है जो कि अच्छे सेंस में लिया गया है। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपके सारे ही क्वेश्चंस को हम बड़ी गहराई के साथ सुनेंगे और आपके हथेली पर जो भी चीज़ें अवस्थित है उसको बड़ी स्पष्टता के साथ बताने का और समझाने का भी प्रयास करेंगे। और ख़ास करके ये वीडियो उन सभी व्यक्तियों के लिए महत्वपूर्ण है जो वर्तमान परिस्थिति के हिसाब में देखा जाए वर्तमान स्थिति में बहुत ही अच्छे कंडीशंस में नहीं है, वर्तमान परिस्थिति उनकी अच्छी नहीं है और अपनी ज़िंदगी पर वो कुछ भी नहीं कर पाए, बहुत तकलीफ़ों को झेल रहे हैं, कुछ के तो खाने के भी लाले हैं और कुछ व्यक्ति अपने ज़िंदगी पर बहुत मेहनत कर रहे हैं बट ग्रोथ नहीं मिल रहा है। तो उन सब व्यक्तियों के लिए यह वीडियो महत्वपूर्ण है क्योंकि इन्होंने अपने ज़िंदगी पर ना बहुत तकलीफ देखा है। बचपन में खा खाने के बहुत दिक्कत थी, बचपन में खाने के लाले थे, आज के समय में वेल एस्टेब्लिश्ड है। तो कहीं ना कहीं यह वीडियो उस पर भी आधारित है। आज बहुत अच्छा स्टेबल कर चुके हैं अपने ज़िंदगी पर, तो कैसे किया, क्यों दिक्कत थी बचपन में, क्यों समस्याएं थी, आज उस विषय पर मैं प्रकाश डालूंगा और साथ ही साथ आपके सारे ही डाउट्स को क्लियर करूंगा। तो पामिस्ट्री एक नहीं एक सौ परसेंट सही है क्योंकि ये रियल पाम है, रियल व्यक्ति की हथेली है। संतावन वर्ष की इनकी आयु है, इनके ज़िंदगी पर जो बातें बीती हैं वो बात इनकी हथेली पूरा प्रॉपरली बता रही है। एक हज़ार परसेंट एक्यूरेसी के साथ इनकी हथेली बता रही है कि इस व्यक्ति के साथ यही बात बीतेगा। और ऐसे ऐसी बहुत सी वीडियोस हैं जो हमारी आती रहती है जिसमें हर समय सही बातें की जाती हैं क्योंकि आपकी हथेली जो बताती है वही बात मैं करता हूँ। तो पामिस्ट्री बिल्कुल भी गलत नहीं है। अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई ज्ञानी व्यक्ति आपको ये कह रहा है कि आप आगे करोड़पति बनेंगे तो आप जरूर बनिएगा, क्योंकि वो व्यक्ति आपके हाथ पर बनने वाले कुछ यूनिक अवस्थाओं को देख के ही कह रहा होगा। तो आइए चलिए देखते हैं इनके हाथ पर बचपन में तकलीफों के क्या योग थे, क्या समस्याएं थी, क्यों इनकी जिंदगी पर दिक्कत आई। चलिए इस चीज़ को पहले हम देखते हैं। तो सबसे पहले विचार करते हैं भाग्य रेखा पर। तो जब भी मैंने इनका हाथ देखा ना तो डेफिनेट रूप से इनको बचपन में काफ़ी तकलीफों का सामना करना पड़ा होगा, काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि स्टार्टिंग फेज से इनके बिल्कुल भी सही भाग्य रेखा नहीं थी, इवन ना के बराबर थी। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, एक्सट्रीम स्ट्रगल को ये इंडिकेट कर रहा है और यहाँ पर से जातक की परेशानी का पूरा का पूरा परिचय करा रहा है। तो जिस भी व्यक्ति के हाथ पर शुरुआती दौर से भाग्य रेखा नहीं रहती है उनके ज़िंदगी पर परेशानियों का पहाड़ टूट पड़ता है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। तो इनका एक एक लफ्ज़ कहा हुआ बिल्कुल सच है कि इन्होंने बचपन में काफ़ी तकलीफ़ों को सहा है कांटों के रास्ते पर चल के अपनी ज़िंदगी को बनाया है और आज ये जिस भी मुकाम पर है वो अपने और अपने सिर्फ और सिर्फ मेहनत के दम पर है। तो केवल अपने मेहनत, डेडिकेशन, समर्पण के दम पर यहाँ तक है। बचपन में बिल्कुल भी भाग्य का साथ नहीं मिला है। भाग्य का साथ मिलना इनको बत्तीस तैंतीस वर्ष की आयु के बाद से शुरू हुआ होगा। वो भी मैं बताऊंगा कैसे उसको आप देख सकते हैं, थोड़ा बने रहिए वीडियो में। तो ये तो देख लिया आपने पहले नेगेटिविटी। अब ये यहां से देखो बत्तीस वर्ष के बाद से भाग्य रेखा सक्रिय है तो भाग्य का साथ बिल्कुल मिलता है। अब इसको हम कह सकते हैं कि कोई व्यक्ति अगर तकलीफ में है, वो आपके पास आया कि बताइए गुरुजी मेरी ज़िंदगी पर तो काफ़ी तकलीफ़ें हैं, मैं कब अच्छा कर पाऊंगा, कब मेरी ज़िंदगी पर भी अचानक धन लाभ होगा, अभी तो एक रुपये की अर्निंग नहीं है, अगर दस हज़ार की भी अर्निंग शुरू हो जाए तो मैं अपने आप को बड़ा भाग्यशाली समझूंगा कि मैं चलो अपने लाइफ में थोड़ा आगे बढ़ रहा हूँ। तो आप उस व्यक्ति के हाथ को देखिए, अगर वो सच में दिक्कत में होगा तो उसकी भाग्य रेखा हाथ पर नहीं होगी, या फिर राहु रेखा बहुत ज़्यादा होगी जो जीवन रेखा पर बनती है। लेकिन अब उस व्यक्ति को कॉन्फिडेंस देने के लिए सही बात बताना है आपको, केवल कॉन्फिडेंस नहीं देना है। तो आ, उसकी भाग्य रेखा जिस भी आयु के बाद सक्रिय होगी तो आप उसको बेझिझक कह दो कि इस आयु के बाद आपकी जिंदगी पर मेजर परिवर्तन होगा और आपकी जिंदगी पर अचानक धन लाभ होगा। जैसे इनके हाथ पर बत्तीस वर्ष की आयु के बाद अचानक धन लाभ के योग बने थे, जहां पर से इनके जिंदगी पर मूल रूप से परिवर्तन को इंडिकेट कर रहा है। और आगे कुछ स्क्वायर्स वगैरह की आकृति भी थी जिस संदर्भ में जातक के जिंदगी पर पैसा आना है। तो अभी थोड़ा पॉजिटिव सेंस में मैं बात कर लूँ ताकि इनको भी समझने में बड़ी आसानी होगी कि इनके हाथ पर क्या-क्या पॉजिटिविटी है, अवस्थित है। तो सबसे पहले देखिए तो ये बहुत सुंदर भाग्य रेखा जो कि एकदम जिंदगी के लास्ट तक है। तो भाग्य का पूरा साथ, पूरा विकास इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर से कुछ एक स्क्वायर जैसी आकृति जरूर है। ये स्क्वायर जैसी आकृति क्या दर्शाती है? ये दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति अपनी जिंदगी पर आगे बढ़ते हैं और 36 वर्ष की आयु के बाद जिंदगी पर पैसा जरूर से कमाते हैं। पैसे कमाने वाली कोई भी दिक्कत नहीं है। छत्तीसवें वर्ष के बाद मेजर परिवर्तन को ये अवस्था इंडिकेट करती है, जहां पर से जातक का मेजर परिवर्तन इनके जिंदगी पर होता है। मतलब लाइफ में सर्टेन चेंजेस को इंडिकेट करती है। जिंदगी पर पैसे आते ही आते हैं, ना आने वाली तो बात ही नहीं है। उस किसी भी व्यक्ति के हाथ पर ऐसी अवस्था बनी हो तो पैसे एक हजार परसेंट आपके लाइफ में आने हैं, ये गारंटी है। उसके बाद अगर मैं दिखाऊं आपको तो यहां पर से देखिए एक बहुत बढ़िया सूर्य रेखा है, तो काफी टैलेंटेड हैं आप। एक सूर्य रेखा हाथ पर हो तो जातक के जिंदगी पर एक सोर्स ऑफ इनकम से पैसे बने रहते हैं और जातक की जिंदगी पर पैसा आता ही आता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
तो चलिए जी, चीज़ आपने देख लिया, अभी चलिए हम आगे विचार करते हैं। फिर यहाँ पर से देखो तो एक बहुत सुंदर आपकी मरकरी लाइन है, जो कि बहुत कमाल आपके हथेली पर है, बेहद शानदार मरकरी लाइन। तो ये मरकरी लाइन क्या इंडिकेट करती है? जातक के जिंदगी पर धन। लेकिन थोड़ा सा ये और आगे बढ़ के बन जाती ना तो फिर तो मजा ही मजा। हालाँकि इस मरकरी लाइन का इनको फल मिलेगा, लेकिन मुझे लग रहा है आने वाले समय में ये और आगे बढ़ जाए। अगर ये बढ़ जाती है तो बहुत जबरदस्त ग्रेटर ट्रायंगल, जब भी ये पूरी कंप्लीट होती है बहुत पैसा, एक्सट्रीम पैसे को इंडिकेट करती है। जातक की जिंदगी पर पैसा डेफिनेट रूप, डेफिनेट रूप से आता है। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर से एक लाइन और बन रही है, ये वाली देखो, एक चमत्कारी रेखा है। ये अगर आप ठीक से देखो तो ये सूर्य पर्वत के, सूर्य क्षेत्र के आसपास से ये स्टार्ट हुई है। एक बहुत चमत्कारी रेखा है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये चमत्कारी रेखा क्या इंडिकेट करती है? जातक के जिंदगी पर धन। जातक के जिंदगी पर धन को ये इंडिकेट करती है। पैसे जातक की जिंदगी पर आता है, मान सम्मान भी आता है, क्योंकि सूर्य रेखा आपके एक्यूरेसी को दर्शाता है और आप कोई भी कार्य एक्यूरेसी के साथ करेंगे तभी आपके जिंदगी पर धनागमन होगा, अदरवाइज आपके जिंदगी पर धनागमन नहीं होगा। तो ये एक बहुत सुंदर आपके हाथ पर सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं, तो ये इंडिकेट कर रही हैं कि अगर ये पूरा विजिबल होता है तो बहुत ज़्यादा ही आपको और आगे बढ़ाने में ये मदद करेगा। उसके बाद अगर मैं आपके हथेली को और ठीक तरीके से देखूं, गहराई पूर्वक देखूं, तो एक बहुत बढ़िया प्रोग्रेस लाइन यहाँ भी देख लो। और सबसे खूबसूरत चीज़ इनके हाथ पर मैं बताऊँ तो बहुत शानदार जीवन रेखा। मतलब अगर ये ज़िंदगी पर आगे बढ़े हैं, पॉजिटिव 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 में गए हैं, तो इसका रीज़न है कि इनके लाइफ लाइन पर कोई राहु रेखा नहीं है। तो जब आपके लाइफ लाइन पर कोई राहु रेखा नहीं होती है तो ज़िंदगी पर ज़बरदस्त तरक्की को यह बताती है। जहां पर से जातक की जिंदगी पर तरक्की होना तय है, बिल्कुल तय है, ना की तो बात ही नहीं है। तो बिल्कुल भी राहु रेखा आपके हाथ पर नहीं है। अब इससे ज़्यादा खुशी की बात और क्या ही हो सकती है, इससे ज़्यादा गर्व की बात और क्या ही हो सकती है। ईश्वर की बड़ी असीम कृपा है। भले ही आपके हथेली पर प्रारंभिक समय में भाग्य रेखा नहीं रही हो, लेकिन ईश्वर ने तकलीफ तो दिया, लेकिन बहुत ऑब्स्टेकल नहीं दिया। अब ऐसा क्या कि बहुत पैसा कमा लो लेकिन पैसा ही ना रख पाओ, पैसा ही बर्बाद हो जाए, स्वास्थ्य गड़बड़ रहे, तो वैसे कोई दिक्कत आपके हाथ पर नहीं है। आगे देखो एक छोटी छोटी सी मंगल रेखा दिख रही है जो कि बहुत गहरी नहीं है, हालाँकि इसकी आवश्यकता थी नहीं, लेकिन बन है, बनी है तो बहुत अच्छी बात है, बनी है तो बहुत ही अच्छी अवस्था है, कोई कहीं संदेह वाली बात नहीं है। और एक बहुत बड़ी यात्रा के योग आपके हथेली पर अवस्थित है, जो जातक की जिंदगी पर यात्रा को बताते हैं। जहां पर से जातक की जिंदगी पर यात्राएँ होती है, बड़े बड़ी यात्राएँ होती है, विदेशी धरती से धन लाभ होता है। ये भी देखो बुध पर खाई लाइन से ही सब पॉजिटिविटी है। अब ये तो होगी प्लैनेट्स के वजह में पॉजिटिविटी, लाइंस के वजह में पॉजिटिविटी। अब थोड़ा सा प्लैनेट्स के वजह में पॉजिटिविटी पर हम बात कर लेते हैं।
शुक्र बहुत कमाल है आपके हथेली पर, मंगल बेमिसाल है, बृहस्पति ठीक ठाक है, सैटर्न अच्छा है, सन मरकरी अच्छी है, दोनों मंगल और चंद्रमा, मतलब मैक्सिमम प्लैनेट्स आपके बड़े अच्छे कंडीशंस में है। तो ये इंडिकेट करती है राज्य कारक अवस्था, जहां पर से एक कंफर्टेबल लाइफ को ये बताती है, जो कि आपकी ज़िंदगी पर कंफर्टेबिलिटी के साथ आपकी ज़िंदगी बीतती है और कंफर्टेबल लाइफ भी रहता है। तो इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। तो ये था इनके पॉजिटिविटी। अभी थोड़ा हम नेगेटिव चीज़ों पर विचार करते हैं और चीज़ों को बताते हैं। तो नेगेटिविटी में मैं बताऊं तो शुरुआती दौर से भाग्य रेखा नहीं थी, अब इससे बड़ी नेगेटिविटी क्या हो सकती है? लाइफ में सर्टन प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है, जातक की ज़िंदगी पर परेशानी आती ही आती है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। अब दूसरा आगे विचार करते कुछ राहु रेखा आपके हाथ पर था, तो ये राहु रेखा एकाक पल में, एकाक समय में बहुत ज़्यादा तकलीफ को बताता है, जो कि जातक का एक समय बहुत तकलीफ में बीतता है। वो एकाक साल की बात थी, जो चूंकि बहुत ताकतवर राहु रेखा नहीं थी, एक ही राहु रेखा आपके हथेली पर थी, जिसके साइड इफेक्ट आपके ज़िंदगी पर जरूर आए होंगे और आपने ज़रूर झेला होगा और आपकी ज़िंदगी पर परेशानी के योग जरूर बने होंगे। अभी तो ये देख लिया आपने, अभी थोड़ा और आगे हम विचार कर लेते हैं, चीज़ों को समझ लेते हैं। भावुक है, सामान्य भावुक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, नॉर्मल नेगेटिविटी। बाकी फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े पैसे खर्च ज़्यादा होते हैं, जातक के हाथों से पैसे खर्च तो होते हैं, ये खर्च की अवस्था स्थिति को बताता है। जातक थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, इस चीज़ का ये परिचय कराते हैं। तो ये तो थी इनकी नेगेटिविटी। जुपिटर थोड़ा गड़बड़ था, ये भी परेशानियों को इंडिकेट करती है। तो जुपिटर अगर गड़बड़ रहे तो कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में दिक्कत, जितना तरक्की और कामयाबी आप डिजर्व करते हो उस कामयाबी में प्रॉब्लम्स, पारिवारिक हल्की फुल्की समस्याएं शुरुआती दौर में, और लाइफ में ग्रोथ मिलने में थोड़ी प्रॉब्लम्स। वही वही बात हो गई ना कि आप डिजर्व कर रहे हैं बहुत ज़्यादा तरक्की, लेकिन किसी कारणवश वो तरक्की आपको नहीं मिल पा रही है। तो जुपिटर इस चीज़ का परिचय जरूर कराती है किसी भी व्यक्ति के हथेली पर। तो समय रहते इसका उपाय कर लेना चाहिए। और अगर सही समय की आप बात कर लो तो इसका कोई समय नहीं होता, जब आपको आपकी नेगेटिविटी पता चल जाए तब आप रेमेडी कर लो। तो इसका रेमेडी मैं आपको ज़रूर से बता दूंगा, इस, इसके लिए क्या कुछ आप कर सकते हैं उस चीज़ पर ज़रूर हम विचार कर लेंगे, ताकि आप अपने ज़िंदगी पर जो तरक्की के आप हकदार हैं वो तरक्की को आप ज़रूर से ग्रहण करो। तो वो रेमेडी मैं आपको डेफिनेट रूप से दे दूंगा, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है और डाउट रखने की आवश्यकता भी नहीं है। चलिए जी, चीज़ आपने देख लिया। अभी हम और चीज़ों पर विचार करते हैं इनके प्रश्न पर कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। देखो छत्तीस वर्ष के बाद वैसे कोई प्रॉब्लम आपके हाथ पर तो है नहीं, दो दो स्क्वायर प्रबल रूप से आपके हथेली पर है, जहां पर से ये स्क्वायर तो थोड़ा कम प्रबल था, लेकिन ये वाला स्क्वायर ज़्यादा प्रबल था। तो लाइफ में तरक्की को ये बता रही है, लाइफ में प्रॉब्लम्स को नहीं, लाइफ में तरक्की को बता रही है। ज़िंदगी पर तरक्की इस केस में होती है ना, तरक्की वाली तो बात ही नहीं है। और रही बात और चीज़ों पर देख ले तो आगे की भाग्य रेखा भी आपकी बहुत ज़बरदस्त है, तो भाग्य रेखा को भी लेके कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी नहीं।
चलिए जी, आपने देख लिया, आप चलिए हम आगे विचार करते हैं और आपकी जीवन रेखा से आगे की ज़िंदगी को कवर कर देते हैं और वर्तमान परिस्थिति को भी बता देते हैं। संतावन वर्ष की इनकी आयु चल रही है। अब देखो क्या है ना, बचपन से थोड़ी प्रोग्रेस लाइन थी, बेशक आपकी ज़िंदगी पर स्ट्रगल रहा है, लेकिन आपने कभी हिम्मत नहीं हारा। क्योंकि जुपिटर भी यहाँ से दबाव में था, ये भी एक स्ट्रगल को बताता है। प्रोग्रेस लाइन थी तो बहुत सार्थकता के साथ नहीं थी, सार्थकता थी तो बस काम निकल रहा होगा आपका। इंडिपेंडेंट सोलह वर्ष की आयु से हो गए, फिर धीरे धीरे ज़िंदगी आगे बढ़ती रह गई, धीरे धीरे तो स्ट्रगल ही रहा। सोलह वर्ष के बाद में स्ट्रगल ही रहा। एक तरक्की बीसवें वर्ष में थी, फिर आगे ठीक एक चौबीस वर्ष में थी, फिर आगे ठीक एक छब्बीस वर्ष में थी, फिर एक आपके तीसवें बत्तीसवें में एक दिक्कत आपके ज़िंदगी पर थी तकरीबन मान के चलो ये चौंतीस वर्ष में, फिर एक अड़तीस वर्ष में तरक्की, उनचालीस में तरक्की, फिर ज़िंदगी ठीक थी, एक बहुत ज़बरदस्त तरक्की आपके फिफ्टी फोर ईयर्स के आसपास। ये हाँ ये फोर्टी फोर मान के चलो, चालीस, हाँ ये फोर्टी फोर नहीं, फिफ्टी टू ईयर्स के आसपास एक तरक्की, एक फिफ्टी फाइव में थी। फिफ्टी फाइव के बाद अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो फिफ्टी फाइव के बाद ही फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सेवन में या फिफ्टी एट तक मान लो एक यात्रा के योग आपके जीवन रेखा से बने हुए, तो कुछ यात्राएँ जिंदगी पर हो सकती हैं। फिर आगे जिंदगी पर चलो तो सिक्सटी ईयर्स से लेके आपकी पूरे के पूरे आपके seventy, seventy eight, seventy nine years तक बीस साल का यह अंतराल है, एट्टी भी मान सकते हैं आप, आपकी एक ट्रायंगल सी आकृति दिख रही है। और वहीं पर से अगर मैं देख रहा हूं तो दोहरी जीवन रेखा दिख रही है। हालांकि ये तो लाइफ में सेटलमेंट को इंडिकेट करती है, घर से दूर की उन्नति को बताती है, तो जहां पर से ये तो घर से दूर ही है, घर से दूर के निवास को बताती है, जो कि मूलतः पैंतालीस वर्ष के बाद सक्रिय हो जाता है। तो पैंतालीस वर्ष के बाद घर से दूर का वास, घर से दूर का सेटलमेंट, घर से दूर की उन्नति, इस चीज़ का परिचय कराती है और स्थान परिवर्तन को बताती है। तो ये तो आपने देख लिया, बट एक ट्रायंगल जो बन रहा है ना, ये कुछ आपको चमत्कारी फल देगा। अब आप बोलेंगे गुरुजी मुझे इस उम्र में क्या फल मिलेगा, तो बेशक आपके ये मन में प्रश्न उठ सकते हैं, लेकिन हो सकता है वो आपके द्वारा नहीं, आपके बच्चों के द्वारा आपको मिल जाए, या फिर खुद का आपका कोई कार्य संपन्न हो जाए जिसके अकॉर्डिंगली आपको फल मिल जाए। तो बिल्कुल भी संदेह मत रखिए, ईश्वर के जजमेंट पर कभी कोई दाग नहीं लगता। तो यहाँ पर से कुछ ना कुछ आपके ज़िंदगी पर अच्छी चीज़ें जरूर घटित होंगी, इस बात की गारंटी है। साठवें वर्ष की आयु के बाद आपको बहुत अच्छा सुधार देखने को मिलेगा, चूंकि ये तो पहले चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ अगर मैं देख रहा हूँ तो बहुत ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा भी है, तो भाग्य रेखा को भी लेकर बिल्कुल संदेह नहीं है। इस अवस्था में भी जातक की ज़िंदगी पर यह तरक्की को जरूर से इंडिकेट करती है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। तो ये चीज़ आपने देख लिया, समझ लिया, यहाँ से मैंने आप चीज़ को क्लियर कर दिया। अभी थोड़ा सा आगे हम और विचार कर ले, थोड़ा सा लोग कहेंगे गुरुजी ये फिश जैसी आकृति भी लग रही है, लेकिन जब मैंने स्पष्ट देखा तो ये स्थान परिवर्तन और यात्रा का ही हो गया, प्रॉपरली फिश जैसी आकृति नहीं है। हाँ, एक तरीके से आप मान जरूर सकते हैं फिश, लेकिन उसके उपरांत भी अच्छे अच्छे योग इनके हथेली पर हैं। तो बेहद शानदार अच्छी अवस्था आपके हाथ पर है, जो कि साठ वर्षों की आयु के बाद है। आप खुद मुझे बोलेंगे फोन करके गुरुजी मुझे साठ वर्ष के बाद ज़्यादा बेनिफिट अपनी ज़िंदगी पर देखने को मिला है।
चलिए जी, चीज़ आपने देख लिया। अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखे, समझे। अभी देखो यहाँ पर से इनका जो है ना स्क्वायर स्पा में मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं, नो डाउट। प्लेयर्स लगभग लगभग अच्छे कंडीशंस में गद्देदार अवस्था है, राज्यों कारक हथेली को बताती है। जिंदगी अच्छी बीतती है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। कंफर्टेबल लाइफ रहती है, बिल्कुल डाउट नहीं है। और एक राज्यों कारक हथेली है तो मतलब समझ लो कि लाइफ में जो भी चाहिए वो कहीं ना कहीं अपने दम से या फिर ईश्वर की कृपा रहती है, मिल ही जाती है आपको। फिर आगे देख रहे हैं थंब, एक जबरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, एक लाइन है अपनी जिंदगी पर जो भी रहेंगे अपने दम पर। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन्स अपने लाइफ को सेट करना है, फिर बहुत कुछ करने की इच्छा है। ये आपका थंब मुझे जरूर इंडिकेट कर रहा है। थंब बहुत शानदार दिख रहा है मुझे, तो ये इंडिकेट करता है ऐसे व्यक्ति बहुत शानदार पर्सनैलिटी के होते हैं, स्ट्रांग पर्सनैलिटी के व्यक्ति हैं आप। फिंगर के बीच में गैप है तो ये इंडिकेट करती है थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के जरूर है, लेकिन समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार है, समझदारी से अपनी ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ना जानते हैं। फिंगर पर खड़ी लाइन से तो ये इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति बहुत तेज तर्राक है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है, और तेज तर्राक के साथ साथ दिल के बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, किसी के लिए कोई गलत भावना नहीं रखते, बहुत ईमानदार व्यक्ति है। मतलब आपकी ईमानदारी के कारण आप जाने जाएंगे और आपके दिए गए शब्द बहुत ज़्यादा ही महत्वपूर्ण और बहुत महत्व रखते हैं आपके लिए भी। तो बहुत ईमानदार, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, धरती पर ऐसे व्यक्ति बहुत कम हैं। बहुत ज़बरदस्त लाइन्स। फिर देखो ये छोटी ये बड़ी इंसान काफ़ी ज़्यादा हिम्मती है, टिंड कड़ी अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो काफ़ी ज़्यादा मेहनती हैं आप। सूर्य फिंगर आपके हिम्मत को इंडिकेट कर रहा है। बुध फिंगर थोड़ा छोटा है तो प्रारंभिक समय में डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स 25 से 28 वर्ष की आयु तक देखने को ज़्यादा मिलता है। उसके बाद तो वैसे कोई प्रॉब्लम्स है नहीं, क्योंकि फिंगर लंबे करें, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छे स्ट्रेंथ का ये परिचय करा ही रही है। जातक बहुत क्रिएटिव पर्सन है, अच्छे स्ट्रेंथ के मालिक है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। अभी थोड़ा हम प्लैनेट्स पर चलते हैं, चीज़ों को और गहराई के साथ समझाने का प्रयास करते हैं। तो देखो जुपिटर, जुपिटर एक समय के बाद बढ़िया रहा है, लेकिन फिर भी इसका रेमेडी करने से अच्छा रहेगा। कुछ ट्रायंगल्स जैसी आकृति जुपिटर पर जरूर है, जो कि शुरुआती दौर के प्रोग्रेस लाइन के साथ बनी थी, डिग्री पूरे करने के योग को बता रही थी। परोपकारी नेचर है, जातक दूसरे के लिए करना जरूर पसंद करते हैं। जुपिटर अच्छा है, दार्शनिक सोच के व्यक्ति, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। एक ज़बरदस्त आपका माइंड रेखा दिमाग के बहुत तेज़ है, दो मुखी माइंड रेखा है, अच्छे तरीके से आपका दिमाग कार्य भी करता है और आगे भी करता रहेगा। बढ़िया स्क्वायर जैसी आकृति आपके छत्तीस वर्ष के बाद से थी, ये भी बहुत ज़्यादा फलित नहीं है, लेकिन फिर भी फलित होते हुए नजर आ रही है, जहां पर से जातक की ज़िंदगी पर सुधार को बताती है। आगे भी भाग्य रेखा अभी आपकी फिफ्टी सेवन ईयर्स की एज है, उसके बाद से बम बम बहुत ज़बरदस्त भाग्य रेखा, मज़ा आ गया देख के। कमाल की भाग्य रेखा, ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स कहाँ है, लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत कमाल, जातक बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं, सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा अच्छी है, यहाँ से भी देख लो बहुत गुणी व्यक्ति हैं आप, बहुत टैलेंटेड हैं और अपने गुण के आधार पर, अपने गुण के दम पर अपनी ज़िंदगी पर आगे आप बढ़े हैं। यहाँ से भी एक ब्रांच सूर्य रेखा का दिख रहा है जो कि बहुत विजिबल नहीं है, जब तक इसकी विजिबिलिटी नहीं आती तब तक इसके रिगार्डिंग जातक की ज़िंदगी पर अच्छा फल देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी ये बन रहा है तो ये कभी भी विजिबल हो सकती है। रोजाना सूर्य को जल देने से अच्छा रहता है इस संदर्भ में।
ये देखो दो लाइंस आपके हाथ पर अवस्थित है, तो ये इंडिकेट कर रही हैं कि ऐसे व्यक्ति दो तीन लाइन से बहुत तेज तर्राक होते हैं, तेजी में कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, जिंदगी पर आगे बढ़ने का हमेशा ही प्रयास करेंगे आप। दोनों मंगल बहुत अच्छा हाईली एनर्जेटिक है, एनर्जी में कोई संदेह नहीं। अब संतावन वर्ष की आयु में भी लोग काम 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 कर रहा है और जिंदगी पर आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत है, तो इससे बड़ी बात और क्या ही हो सकती है लाइफ में। तो मंगल बहुत ज़्यादा बढ़िया, बहुत पराक्रम इंडिकेट कर रहा है, बहुत ज़्यादा पराक्रमी व्यक्ति हैं आप और ज़िंदगी पर कुछ करने की बड़ी अच्छी आपकी इच्छा और तमन्ना है और अपनी ज़िंदगी पर आप बहुत कुछ करना चाहते भी और ज़िंदगी पर बहुत कुछ करते भी हैं। तो बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त आपका चंद, आपका मंगल का माउंट है जो कि कमाल है, बेमिसाल है, अद्भुत है, अविश्वसनीय है। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर से कुछ लाइन्स है जो विशेषकर यात्राओं को बताती है। यहाँ पर से आपके एक और लाइन्स है तो ये भी इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति के यात्राएं जिंदगी पर बड़ी होती है, ये यात्राओं को बताती है और विदेशी धरती से धन लाभ को इंडिकेट करती है। उसके बाद देखा जाए तो एक बहुत जानदार, बहुत जानदार आपकी बुद्ध रेखा जो कि बहुत कमाल है, इवन बेमिसाल आपकी बुद्ध रेखा है, ये इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति अच्छा धन अर्जन करते हैं, व्यापार से भी कमा सकते हैं और धन कमाई के योग को बताता है। थोड़ा और ये सट जाए और यहाँ पर से ग्रेट ट्रायंगल बना ले तो फिर तो मज़ा ही मज़ा है, बहुत ज़बरदस्त। फिर यहाँ पर से देखो बहुत ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा, ये जीवन रेखा, ये जीवन रेखा इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति बहुत ज़बरदस्त लाइफ बिताते हैं, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं। आयु दीर्घायु होती है, मंगल रेखा भी बढ़िया, शुक्र बढ़िया, शादी के बाद भाग्योदय, लग्जरी के लाइन्स थे आपके हाथ पर, एक आंख ही है लेकिन बहुत ताकतवर है, एक दो है और थोड़े नॉर्मल स्ट्रेस लाइफ में रहे, आगे भी स्ट्रेस नहीं होगा। ज़बरदस्त आपका मनी मैनेजमेंट है वो तो मिलना है। शुक्र बढ़िया है तो ज़िंदगी लग्जरी में रहती है। मंगल बढ़िया पराक्रमी है, कोई टेंशन नहीं लेते, कुछ नहीं लेते, बस ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए हमेशा ही प्रयासरत रहते हैं और आपका कर्जा जरूर उतर जाएगा क्योंकि आगे नेगेटिविटी आपके हाथ पर नहीं है और आगे की भाग्य रेखा बढ़िया है तो बढ़िया आराम से आप कर्जा उतार लोगे, इस पर बिल्कुल चिंता मत करना। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट करें, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।